दोस्तो आज इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि पंखें में जब लाइन दे रहा है तो हमारे पंखा गूंगू कर रहा है लेकिन गूंग नहीं रहा है तो इसी वीडियो में इसको रिपैर करेंगे आपको दिखाएंगे तो देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है प् करते हैं तो सबसे पहले हमें यह जो खिलीफ है जो कि इसमें कैपेस्टर को डालते हैं डालके इसमें लॉक करके डखते तो इसको हम लोग सबसे पहले खोलेंगे को खोलने के बाद दोस्तों हमें पंखे को ऐपन्न करने हुंगि तो पंखे को ओपन्न करने के लिए तीन नट इसमें hugely you दी हुए है जो कि एब देख रहें एक है दो है और तीन है तो इन फटक हड़ी से खोल के और पंखे को ऐपन azul कर लेते हैं देख रहे दोस्तो हमारे पंका खोल गया अब इसको निकालना है तो निकालने के लिए कुछ इस परकार ऐसे रखके हलकी से चोट मारेंगे ऐसे करके तो पंका खोल जाएगा सबसे पहले इस वैसे चोट मार के और इन तारों को सीधा कर लेंगे जो इसमें वायर लगे हुए है तीन इनको सीधा कर लेंगे और सीधा करके पंखे को फा लेंगे जोकि आप देख रहे हैं ठाकर इसको साइड में रखते हैं और इसको निकालते हैं दोस्तों, हमने पंके को पुरा open कर लिया है open करने कब आपको दिखाता हूं आगे हो सकता है कि आप जब खोलो तो यहां bearing होगी तो इसको तो निकालना बहुत मुस्किल है लेकिन इस वाले बैरिंग को निकलना असान है क्योंकि इधर कुछ छेने होनी या कोई सरीया रहके चोड मारो तो यह बैरिंग बाहर आ जाती है तो मैं आपको बताता हूं या अगर यहां न रहे यहां रहे तो आप इसको कैसे निकालोगे बैरिंग को कैसे निकालोगे मैं आ कि यह बेरिंग निकाल दो यहाँ वाले और यहाँ ले और यहाँ निकल वा ले ना जैसे भी पूलर है, तो आप इस टयप को पूलर से वैरिंग को खीच सकते हो, अगर आपको दिखाते हैं चीट करके, जो कि हमें सरीज टेस्टर का जूरत पड़ेगा, अगर आपने सरीज टेस्टर बनाना नहीं सिखा है दोस्तो, तो हमारे वीडियो मैंने आई बटन पर इसके लिंक देख सकते हो, हमने स्रीज टेस्टर बनाया हुआ है, और डिस्क्रिप्शन में भी इसके लिंक देदेंगे कि स्रीज टेस्टर कैसे बनाते हैं, तो आप वहाँ से देखकर बना लेना, तो अई आपको इसकी वैंडिंग चिक करके दिखाते हैं वीडियो में, देख रहा है हमा कर रहा होगा, मतलब यह हमारा पंका सही है, अगर बलब तेज गलो करें तो पंका खड़ाव है, इसके साथ बोडी अर्थ भी चेक कर लेंगे, बोडी अर्थ नहीं है, अब लाल के साथ पिली वायर को चेक करेंगे, जो कि आप देख रहे हैं, यह हमारे लाल वाले कॉमन व मैंडिंग तो सही है, दोस्तो, अब इसके फिटिंग करके आपको दिखाते हैं, प्रॉपर, कि जो इसमें, जो हमने बैरिंग निकाला था, दोस्तो, आपको दिखाऊंगा, कि आप देख रहे हो, हमारी यह बैरिंग पूरा खड़ाब हो चुका है, और यह घूम नहीं रहा दोस्तो, इसके निच्चे में सबसे पहले लगाएंगे, तो यहाँ स्प्रिंग रहता है, स्प्रिंग को डाल देंगे, दोस्तो, अगर आपके पास गिरिस है, तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, आप ऐसे ही फिटिंग कर सकते हो, थोड़ा सा यहाँ पर गिरिस डाल द बासट सभीक वाली बेरिंग निच्चे रहेगी, कुछ इस पर का डाल देंगे बेरिंग को, अगर वो ऐसे नहीं लग रहा है, पहले इसमें डाल देंगे, पंखे की रोटर में, और हलके हलकी किसी चीज से चूट मार लेंगे, डाल कर बेरिंग के उपर में भी हलके गेस ल तीनो तरफ से पूरे बेठने चाहिए, उसके बास इस टेटर को डाल देंगे, इस प्रिंग को ध्यान रखेंगे इस बेरिंग में भी थुरा गिरिस डाल देंगे इसमें बेरिंग को डाल कर हलकी चोड मारके बैठा देंगे हलके लकी चोड मारेंगे ज़्यादा जोड से नहीं नहीं तो यह अमरे यह बेरिंग खराब हो जाएगा और कुछ इस परकार से पंखे को फिट कर देंगे आगे आपको दिखाते हैं दोस्तों जो इसका उपर वाला कौवर होता है जैसे हमने खोला था बिल्कुल उसी परकार उपर वाले कौवर भी डाल देने हैं जो कि यहाँ पर तीन स्कूर होते हैं टाइट करने के लिए तो उसके मिला कर इसको डालेंगे तकि स्कूरू डालने में दिक्कत ना हो दोस्तों इसको डालने के बाद इस पर ना इस पर हलकेल की चूड मारेंगे हातवरा से बरापर से मारेंगे ताकि हमरे यह बैड यह है जो कि सुराग को जिसमें हमें स्कूरू टाइर करना है उसको मेच करके मारेंगे चोड मार के बैठाने के बाद ये जो स्कुरू दिख रहे हैं ये स्कुरू को इस परकार से इसमें डाल के हसा देंगे दोस्तो जब तीने स्कुरू डाल देंगे डालने के बाद हलकी बराबर टाइट करेंगे तीनों तरफ से और ऐसे इसे घुमाएंगे भी पंके को और घुमा के देखते रहेंगे कि पंका फिर ये की जाम अगर नहीं बैठता है तो हलकेल की छूट मारेंगे हतोरा से चारो तरफ कुछ इस परकार से दोस्तों छूट मारके फिर से बराबर टाइट करना है दोस्तों आप देख रहे हमारे पंके कितने फिरी हो गए अगर ये डिले होंगे तो हलके हलके बराबर से चारो तरफ से टाइट कर देंगे अब देख रहे हमारे पंका एकदम फिरी गूम रहा है देख रहें दोस्तों पंका एकदम फिरी गुम रहा है और इसमें कोई साउंड भी नहीं है तब इसकी कनेक्शन करते हैं और आपको चला के दिखाते हैं हम इसमें तीन तार है मैं आपको बताता हूं यह किलिप सबसे पहले लगा देंगे यहाँ पर यह लगा देंगे इसमें जो कैपेस्टर लगाएंगे दोस्तों आप देख रहे हैं धाई माइक्रो फिरेड का है तो धाई माइक्रो फिरेड का ही कैपेस्टर लगाएंगे अगर स्पीड ना चले फिर तीन पंदर के लगा लेंगे दोस्तों बाड़ी आती है इसकी connection के तो लाल वाले को हमें छोड़ देना है और ये काली वाली और पीली वाली जो देख रहे है इनी ये capacitor के जो दो तार है ये काली और पीली को जोड़ देना है इसी में और ये पीली वाली wire को ये clip के यहाँ पर tight कर देंगे किलिप में 3 तर्मिनल होते हैं जो बीच वाले में हमें टाइट कर दिना है और ये रेड वाले को दोस्तो सबसे उपर वाले टर्मिनल में टाइट करना है और ये जो ब्लैक वाली वायर है हमारी ब्लैक वाली को सबसे नीचे में कर दिना है टाइट करके तार को ऊपर कर देना है ताकि बड़ी के साथ ना लड़े हमारी यह connection हो गए complete वीडियो में बने रही है है गया को और देखाते इसमें बहुत चीज है दोस्तों इस पाइप को भी लगा देंगे और यह फाइनल तार लगा देंगे जो कि जो बंदर ले जाए तो इसमें और इधर उदर ना जोड़ना पड़े मैं आपको दिखाता हूं वीडियो में सबसे पहले यह जो कप है कप को डाल लेंगे इस परकार से कप को डाल लेंगे दोस्तों जो कि यह जो प्रिंटेड होता है यह उपर आता है ताकि ब्रांड को भी सो करे और तार को यहाँ पर ज लेना है अधिये में के तार है दोस्तों यह रहा नट गुल्ट अब अब इसको पिला से टाइट कर देंगे ताकि हीले नहीं दोस्तों उसके बाद यह जो पीन रहता है यह पीन को लगा देंगे ताकि लौक हो जाए कभी खूल के गिरे ना पंखा हमारा अगर आपके बस लौक नहीं है तो कोई तार्टूर लपेड़ देना इसमें हो गए अब इन दो तारों को जो यहाँ दो टर्मिनल है वो दो टर्मिनल में जोड देंगे यह दो तारों को कुछी इस परकार से अब देख रहें दोस्तों हमारा पंखा हो गया अब आपको चला के दिखाते हैं वीडियो में बने रहें दोस्तों जो पंखा हमने बनाया वो देखिए हमने इसको लगाया है अभी हमारे चल रही है एकदम मजे में आपको हावा देखाने कोजिस करूंगा देख रहें हो जो हमारे बोड है वो हील रहा है और भी बहुत सारे चीज वैसे नॉर्मल हावा है चल जाएगा काफी पु और नए वीडियो में चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अल प्रेस करना ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो को नटिफिशन आपको सबसे पहले मिले